नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ePostal Network पर, डाक विभाग का सबसे विश्वसनीय चैनल और सबसे बड़ा पोस्टल कोचिंग प्लेटफॉर्म। आप सभी को बता दें, जितने भी न्यू जीडीएस जुड़े हैं और उनका अगर कन्फ्यूजन होता है कि हम लोग हायर स्टडी कर सकते हैं कि नहीं जीडीएस जॉब के साथ साथ, तो उस पर प्रॉपर एक क्लैरिफिकेशन आ गया है। अभी कुछ सालों से बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते थे जितने भी न्यू जीडीएस जुड़ते थे कि हम पढ़े नहीं पढ़े, क्या हमारे ऊपर कोई कार्रवाई हो जाएगी, किस तरह से क्या प्रोसेस रहेगा। बट अब सारी चीज़ें क्लियर कर दी गई है। बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता था, हम जब भी रेलवे के फॉर्म या एसएससी के फॉर्म भरते हैं तो हमें ऑप्शन आता है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या नहीं और एनओसी है कि नहीं। तो सारी चीज़ों पर क्लैरिफिकेशन आज के वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगी। नया ऑर्डर जो जो है जारी किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के तरफ से दिल्ली से, ताकि कोई भी सी पी एम जीज़ और या फिर किसी भी हायर अथॉरिटी को कन्फ्यूजन ना रहे जब भी कोई जीडीएस पूछता है कि हमें फर्दर स्टडी के लिए एक दो दिन लीव चाहिए या एनओसी चाहिए, तो इसका राइट आंसर अब आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, तो फर्दर स्टडी के लिए हम आप लोगों को कहते हैं कि बिल्कुल कीजिए। अगर बहुत लोग देखिए टेंथ पास होके जीडीएस बन गए, अच्छा परसेंटेज था जो जीडीएस में आ गए, इलेवेंथ नहीं किया, ट्वेल्थ नहीं किया, या लोगों ने ट्वेल्थ कर लिया ग्रेजुएशन नहीं किया, ठीक है, तो आप सभी को कहेंगे अब तो आप लोग इस चीज़ को ज़रूर कीजिए, फर्दर स्टडी कीजिए, एटलीस्ट ग्रेजुएशन तक अपने पास रखिए, ताकि प्रमोशन में आप लोगों का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो कंप्लीट हो सके। ठीक है, ग्रेजुएशन रहेगा तो आप लोग ऑफिसर लेवल तक जाएंगे और इसके बाद रिटायर्ड ऑफिसर लेवल में होंगे। टेंथ ट्वेल्थ से अब कुछ नहीं होता, छोटे मोटे प्रमोशन हो जाएंगे, लेकिन अगर ग्रुप बी ग्रुप के ऊपर जाना है तो फिर आप लोगों को ग्रेजुएशन लेना है। ठीक है, तो आप लोग को अब इस प्रॉपर हम समझा देते हैं कि क्या पूरा प्रोसेस रहेगा, क्या डिटेल्स आई है। आइए हमारे साथ आपको समझाते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये आप प्रॉपर जो है आप लोगों को ऑर्डर बताते हैं। सभी सी पी एम जीज़ के लिए ऑर्डर है ताकि कोई परेशानी ना हो जीडीएस को। तो यहाँ पे कहा जा रहा है सभी सी पी एम जीज़ को permission to pursue further study to Gramin Dak Sevak. तो इसमें बताया जा रहा है बार बार अब जो है टाइम एंड अगेन बहुत सारे रिप्रेजेंटेशंस आ रहे थे, आरटीआई आ रही थी कि क्या जीडीएस को अलाउड है या नहीं आगे जाके, और अलग-अलग सर्कल अपने अलग-अलग अकॉर्डिंग अपने अपने रूल्स बना रहे थे कि हाँ कुछ लोग कह रहे अलाउड है, कुछ लोग कह रहे नहीं। बट ये सब जांच करने के बाद कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने पाया और ये डिसाइड किया है कि हायर स्टडी जीडीएस के लिए बिल्कुल अलाउड रहेगा और बिल्कुल कोई नहीं रोक सकता, कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए। There shouldn't be any objection if a GDS desire to pursue further study. तो यहाँ पे बताया गया है कि बिल्कुल वो कर सकता है, बट एक कंडीशन रहेगी, ये बियॉन्ड ड्यूटी आवर्स होना चाहिए, यानी आप लोगों के ड्यूटी में या ऑफिस आवर में कोई इशू नहीं होना चाहिए। ठीक है, आप लोग अपना ऑफिस का काम कीजिए, इसके बाद जो पढ़ना है पढ़िए, जो कोर्स करना है करिए, ऑनलाइन कीजिए ऑफलाइन कीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन आप लोग ऑफिस आवर में जो है या ड्यूटी का काम आधा अधूरा रख के कोर्स नहीं करेंगे, तब आप पे हो सकती है कार्रवाई। बाकी कोई इशू नहीं है, कोई ऑब्जेक्ट नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, एनओसी वगैरह किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप लोग जो कोर्स करना चाहते हैं करिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसमें बताया गया है कि अब जीडीएस आराम से कर सकता है without any objection further studies. बस इतना ख्याल रखना है कि अलग आप लोगों का जो ऑफिस आवर है वो उसमें कुछ कमी नहीं रहना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अगर बहुत लोगों को लीव चाहिए होता होगा एग्ज़ाम वगैरह देना के लिए, तो स्टडी लीव जीडीएस की अलग से नहीं मिलेगी। जो आप लोगों को पेड लीव मिली है, जो भी आप लोगों को इमरजेंसी लीव मिला है, उनका यूज़ करके आप लोगों को वो जो है आपके एग्ज़ाम्स वगैरह देने हैं। क्योंकि जीडीएस के लिए फर्दर स्टडी का कोई अलग से रूल नहीं है और अलग से कोई इसलिए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रही थी। बट अभी ये ऑर्डर जारी किया गया है, अभी भी कोई ऐसा स्पेसिफिक रूल है नहीं, बट ऑर्डर जारी कर दिया गया है कि एनओसी नहीं चाहिए होगा और ऑफिस आवर के बियॉन्ड आप लोग जो भी करना है कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। तो लीव की जब बात आ जाएगी तो आप लोगों को हमेशा जितने लीव आप लोगों को साल में दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को लीव मिलेंगे। एक्स्ट्रा स्टडी के लिए कोई लीव नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पे ड्यूटी को दिया जाएगा। ड्यूटी के बाद आप लोग जो भी करना है कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को कोई नहीं रोकेगा। तो ये चीज़ है इंपॉर्टेंट, आप लोगों को ये ऑर्डर हमेशा सभी के साथ शेयर करना है। जितने भी न्यू जीडीएस जुड़े हैं और कुछ लोग जीडीएस में जुड़ के पछता रहे हैं कि क्यों जुड़ जुड़ गए और बहुत ज़्यादा हैरेसमेंट हो रहा है टारगेट के नाम पे, तो आप लोगों को हम यही कहेंगे कुछ दिन बने रहिए, थोड़ा सा स्ट्रगल है, एक बार प्रमोशन ले लेंगे तो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा और फर्दर स्टडी भी आप लोग साथ साथ में कर ही रहे हैं। तो जितने लोगों ने अभी मन बना लिया था कि अब हम कोई कोर्स नहीं करेंगे, बस जीडीएस का ही करेंगे, तो आप लोग भी अपने नए नए कोर्स कीजिए और ग्रेजुएशन तो एटलीस्ट कीजिए, साथ में और भी कोई अच्छा कोई स्किल सीखना है वो सीख स्किल सीख सकता है, फ्रीलांसिंग करने में काम आएगा आपको, जीडीएस के जॉब के साथ अलग अलग ऑनलाइन काम करने में काम आएगा, है ना। तो, तो ये चीज़ आप लोगों के ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो फर्दर स्टडी कंटिन्यू कीजिए और फर्दर स्टडी इसीलिए करना है ताकि प्रमोशन हो सके। प्रमोशन के लिए आप सभी को पता है एक ही प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को आपका सपना पूरा करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, ई पोस्टल कोचिंग, जो ePostal Network का एक हिस्सा है। आप सभी को बता दें कि आप लोगों के लिए बहुत सारे कोर्सेस चल रहे हैं। जून में भी नए नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बैच जो हम मानते हैं वो है जीडीएस से एमटीएस का, क्योंकि सबसे पहले जीडीएस को परमानेंट होना पड़ता है, तो परमानेंट पहले हो जाइए, इसके बाद आप लोगों को POSTMAN बनना है, पीए बनना है, इंस्पेक्टर बनना है, सब आसान हो लगने लगेगा। एक बार परमानेंट हो जाइए, एक वो इज्जत ले लीजिए जो रेगुलर एम्प्लॉयज़ को मिलती है, जो अभी तक जीडीएस को नहीं दी जाती, तो वो चीज़ बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ के लिए हमारा WhatsApp नंबर नोट डाउन कर लीजिए, Eight six three eight five eight seven six nine eight. ये हमारे कोचिंग का WhatsApp नंबर है। इस नंबर पे हाय या हेलो लिख के भेजिए, आपको डेमो भेजा जाएगा, आप लोग फिर जुड़ जाइएगा। जिनका भी सर्विस कंप्लीट हो गई है वो तो पढ़ें पढ़ेंगे, जिनका नहीं हुआ है एडवांस में अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग एडवांस में भी पढ़ सकते हैं। लेकिन आप लोगों को पढ़ाई नहीं छोड़नी है, आदत बनाए रखना है। ऐसा नहीं कि जीडीएस की नौकरी में बस घुस गए या डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की नौकरी में घुस गए, बहुत साल बाद पढ़ भी नहीं पा रहे, ठीक है। तो पढ़ाई की आदत नहीं छोड़नी है, प्रमोशंस में यही मदद करेगा, ठीक है। तो कोर्स आप लोग करते रहिएगा। हमारे जो बैचेस का है वो भी आप लोग उसमें भी जुड़ सकते हैं, इसके भी कोर्सेस आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। अभी एमटीएस का कोर्स चल रहा है, GDS to MTS का, POSTMAN मेल गार्ड का और PA/SA का कोर्स चल रहा है। जीडीएस भी कर सकते हैं और परमानेंट एम्प्लॉयज़ तो करते ही है, जो भी परमानेंट एम्प्लॉय है वो भी कर सकता है। बाकी सारी अपडेट्स के लिए आप लोग बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।